तो गाईज यहर आज की डेट में सभी छात्रों के आनलाइन एक्जाम को लेकर बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहे हैं जी आगाईज आप लोग देख सकते हो कि अलट एक्जाम से पहले पेपर हुआ लिग बड़ी कारवाई जी आगाईज बड़ी अपडेट आ र यह सिर्फ न सिर्फ छात्रों की लापरवही की वज़ा से यह सब हो रहा है जो चीटिंग का मामला अप लोग का है इन्वर्सिटी पहुच चुका है साथी प्रॉक्टर भी हैरान हो चुके है और प्रॉक्टर भी सकत से सकत कारवाई करने के निरदेश दे रहे है तो पूर सबसे पहले आपको बीडियो पूरी देखनी है तभी जाके आपका सारा डाउट क्लियर हो नहीं पहले पूरी वीडियो देखो फिर सारा मुद्द आपका क्लियर हो जागा चलिए वीडियो को पेपर है EK2 के छात्रों का और B2P के डीफाम का छात्रों का तो ऐसे में सबसे पहले आपको पूरी बीडियो ध्यान से 5 मिनित निकाल के देख लेनी है पहले आपको थोड़ा सा भी घबराना नहीं बीडियो पूरा देखो तब आपका जाके डाउट क्लियर होगा मैं आपको क जाम के दरान करने है नई तो आप लोग भी फसोगे समझ गया और बाकि टेंसल लेने की बात ने आपका भाई ये टेंसल ना लो बस पहले वीडियो देख लो मैं यही कहूंगा देखिए परिच्छा सुल खोने के आदा घंटा के बाद ही वारल हुगा प्रसपत आप देख इसकी एक फोटो आपको खीचनी है फोटो खीचने के बाद इसको क्रॉप करना है क्रॉप करने के बाद आपको उस पर सेंट कर देना विदिन फाइब सेकेंड आपको वीडियो सलूशन मिल जाएगा चाहे आप क्लास सिक्स के हो ट्विल्ट के हो यहां से आप लोग टेकनिक का यहां पर फिर पाल्टेक latest की बात केंगें लेकिन मैं क्रलीबरेट करके बताता हूं इसलिए क्योंकि 1 ऑक कर बेगिरेटा कर हो ला है राईन अलर служिय deserved का भी देखिएगा देखिए परिछा का हाल विभाग का पेप靖ाल ने सिंखर सिकेंड ओन जाने का दावी है से लिख हुए पेपर एक बास नोटिस करें किसका दावा है छात्रों का दावा इस बाहर राध्धाने से लिख हुए इसकी इंसार मतलब जो आपके छात्र है बीटी यूपी की वही जाके मीडिया में सारी बाते बता रहें एक बात क्लियर अभी मैं बताऊंगा कि किस एयर के चात्र ये बाते मीडियम जाके चीटिंग की बता रहें वायरल होने खबर फैला रहें समझ गए सब कुछ बताऊंगा देखो यहां पर यह पेपर लिख हुआ है बात कही जा रही है यहां पर इसके एंस्वर है आपके सामने अब किस एयर का कौन सा पेपर लिख हुआ है इ उत्तर के फोटो वायरल हो गए अब चात्रो का दावा है इस बार लखनाव से ऐसा हुआ है अब कोई और नहीं दावा कर रहा है आपके जो इस्टुटेंट है भाई चात्रो का दावा है ना यहां पर देखिए आप ही लोगों में से कुछ लोग इतनी हिमानदार है जो जा अब उनको तो कुछ लेना देना है नहीं उनको मातर गस्ति करनी है बाकी का फसेंगे कौन सेकेंडियर फिस्टियर वाले डीफाम वाले यह सब इनकी चाल है अभी दिखाते हैं मैं सारा कुछ आपको देखिए भाई कुसी भी यह का चात्रो प्लीज आप लोग ऐसा मत अगर मेरी वीडियो देख रहे हो तो इस बार लखनओ से वारल उधर विभाग इसे पेपर लिक मानने से इंकार करें चात्र दावा कर रहे हैं कि लखनओ से पेपर वारल लिक हो चुका है लेकिन जो आपका बीट यू पी भी विभाग है वो बोला पेपर लिक नहीं हुआ इतनी गली में तहँआ अब भी नकलसे शात्रों की संख्या गिना कर पुकता इतिताम की जाने की बात करते हुए अपनी फर्ट फपारी है अब कशी न कही ये अमर उजाला के डेली नीजप्पेपर में आता है आप लोग देख सकते हो अमर उजाला के जी नीजपपर है ध्या इंतजाम किये जाने की बात करते हैं अपनी पीर्थ अपता पार है अब ऐसी बात निश्पेपर में प्रकासित की जाएगी तो इन्वर्सिटी गुस्सा होगी और कुछ न कुछ कारवाई करेगी तो यह अमर उजाला भी यार कहीं न कहीं गलत कर रहे हैं पाल्टिगनिक की सम चातर ही दे रहे हैं अब देख लो भाई अब अकवन इसमें बोलेगा आप तो मेरी बात मानोगे इसकी जानकारी चातर ही दे रहे हैं देख लो यहाँ पर उसके वीकल्फ वारल होने का दावा किया जार मेकेनिकल ब्रांच के इंड़स्ट्रियल इंगनिरिंग का पेपर मै हो घमञों हो लें लगे अगर एक्जाम के आधे गाट हाँब अचक्र बोल लैक्किया फरत बोलने कि इससे तो पहले आप नकल हो रही है उससे विभाग की साहङ, गिरती जा रही है प्रॉक्टर की टीम में तयनात प्रधानाचारेों का इस तरह परिच्छा में सामुई कि नकल आज तक नहीं देखी छात्र सुनने के लिए तैयार ही नहीं है जहां वी परिच्छा देरे कई लोगों के आवाज़े आती है इससे अच्छा तो आप लाइन एक्जाम आप आनलाइन परिच्छा नहीं कराते हैं बाद में समय अनकुल होन कर जो हल्ला करते हो एकदम 37 एक्जाम दो जाएद इतने लोगों बैठा हो एकदम 37 मतले पूरी देड़ घंटे आर अपना मुँ बंद कर लो मनब सिल्लो मुँ ऐसा सोचलो कि मुझे बोलने ही नहीं आता सब लोग गूंगे हो ऐसे बनके एक्जाम देना आप लोग और बाक कि कोई भी टेंशन लेने की बात नहीं ऐसी न्यूज आती रहेंगी पेपर में आपको बिल्कुल भी घबराने की बात नहीं चाहें डीफाम के मेरे स्टुडेंट हो चाहें एक्ट्यू के हो किसी बियर के आराहम से आप लोग टेंशन फ्री होके एक्जाम दो जैसे डेली बिकार हो गई है कोई धर देखेगा दोस्त बताए कोई धर तो यह सब बाते साधानी परतने हैं तो आज के लिए बस इतना इक तक के लिए